Hello students, this is VIDEO NO. 3 of wave optics और इसके अंदर हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, INTERFERENCE OF LIGHT WAVES। और इंटरफेरेंस का बेसिक मीनिंग क्या है? Redistribution of energy. Redistribution of energy. Redistribution of energy को मैं आपको समझाता हूं कि क्या लोगों ने देखा और उसके बाद हम लोगों ने कैसे कैसे उसको अंडरस्टैंड किया और उधर से क्या क्या इंटरप्रेट किया। पहले हमने अंडरस्टैंड किया कि दिख क्या रहा है, फिर उसके बाद हमने उसको, उसको फिर हमने अंडरस्टैंड करवाया दुनिया को भी और खुद को भी, क्या कि भाई ये क्यों हो रहा था ऐसा, क्या देखा उन्होंने, मैं आपको बताता हूं। देखो, ये हमने एक इस तरह का अरेंजमेंट किया था यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के अंदर। यंग ने, यंग ने जो एक्सपेरिमेंट किया था वो इस तरह का था। उसके अंदर उसने क्या बताया था, उसने, उसने उसके अंदर थॉमस यंग उसका नाम है, he was the first person to demonstrate this experiment. 1801 की बात है ये, ठीक है। क्या किया था उसने, ये देखो, एक सोर्स लिया लाइट का, क्योंकि उसको एक, उसको एक्चुअली दो सोर्सेज चाहिए थे लाइट के, मैं आपको समझाता हूं अभी। उसको एक्चुअली दो सोर्सेज चाहिए थे बिल्कुल आइडेंटिकल, दो सोर्सेज, ये सब देखने के लिए। ये उसको मालूम था, इधर से वो देखना चाहता था, उसको क्या दिखा उसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा। उसने क्या देखा कि उसको, मैंने क्या बोला, उसको ये सब करने के लिए, एक्सपेरिमेंट करने के लिए उसको क्या नीड थी, उसको नीड थी दो एग्जैक्टली सिमिलर सोर्सेज मिले। लेकिन लाइट सोर्सेज की आपको बात बता देता हूं, रीजन कभी और बताऊंगा। दो आइडेंटिकल, 100% आइडेंटिकल कभी भी लाइट सोर्सेज हो ही नहीं सकते। दो बिल्कुल आइडेंटिकल लाइट सोर्सेज कभी पॉसिबल है ही नहीं। इतनी बात हमने अंडरस्टैंड करनी है बड़े अच्छे से। मैं आपको बता देता हूं कि दो 100% आइडेंटिकल, आइडेंटिकल लाइट सोर्सेज हो नहीं सकते। इसलिए अब यंग ने क्या किया, उसने कहा भाई एक सिंपल तरीका चलता हूं, सोर्स एक ही लेता हूं। फिर उसने एक ऐसी वॉल जैसी ली और इसके बीच में दो होल्स किए, आपको दिख रहा है। इन होल्स को जनरली हम स्लिट्स बोलते हैं, इसीलिए इसका नाम क्या था, Young's double slit. Double slit, slit मतलब छोटा होल, पतला होल, बहुत छोटा होल। जब यहां से लिए तो उसने क्या देखा, यहां एक स्क्रीन लगाई, पहले इसको बंद रखा, पहले एक सोर्स को उसने बंद रखा, मतलब एक होल को उसने बंद रखा। What he observed, यहां पे एक ब्राइट पैच बना, बिल्कुल ब्राइट पैच बना जैसा एक्सपेक्टेड था। जब आप टॉर्च मारते हो अपने दीवार पे इस तरह करके एक वाइट पैच बनेगा, बिल्कुल इसके सामने जहां पे ये है, बिल्कुल इधर सामने एक वाइट पैच बनेगा।
डार्क मतलब ब्राइट पैच बनेगा। लेकिन जब उसने दोनों स्लिट्स को ओपन किया तो उसने क्या ऑब्जर्व किया, द इंटरेस्टिंग फिनोमिना क्या है, INTERFERENCE OF LIGHT WAVES को आप बोल सकते हो INTERFERENCE को रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी। एनर्जी तो अभी भी पहुँच रही है दोनों के कारण कहां पे, स्क्रीन के ऊपर, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन चेंज हो गया। अब ये दोनों एक दूसरे के साथ इंटरफेयर करेंगे, एक दूसरे के मामले में टांग अड़ाएंगे। इसलिए उसको क्या देखने को मिला, वो क्यों मिला, उसके ऊपर पूरी स्टडी है। उसको क्या मिला, उसको यहां पे, उसको यहां पे ब्राइट स्पॉट्स मिले, ऐसे bright, bright spot, dark spot, dark हो गया अंधेरा, bright dark, dark bright, dark bright, इनको बोला उसने fringes, bright and dark fringes, bright and dark fringes, ऐसी उसको मिली ब्राइट एंड डार्क फ्रिंजेस। और इसको मैंने क्या बोला आपको, INTERFERENCE OF LIGHT WAVES को हम क्या बोलते हैं, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी। ऐसे एक को जब देख रहे थे तो ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा था, दो जब ऐसी स्लिट्स उसने ओपन की और उसने क्या ऑब्जर्व किया, इस तरह के उसको पैचेस वहां दिखाई दिए। पैचेस नहीं बोलना है आपने, फ्रिंजेस ही बोलना है पर्टिकुलरली, ये वर्ड आएगा आगे, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है फ्रिंज। ये जब उसको दिखा तो उसने बोला, फिर उसके बाद सारी स्टडी स्टार्ट हुई कि भाई ये ऐसा दिखा तो ऐसा क्यों दिखा, पूरा मैथमेटिकल स्टडी है जिसको हम पूरा अंडरस्टैंड करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। Where energy intensity is maximum it is called constructive interference. Where energy intensity is energy या इंटेंसिटी, मतलब अब आप कैसे एनर्जी मैं बोलूंगा तो आपको पता नहीं चलेगा कि क्या बोल रहा हूं। आप इस तरह से समझिए कि जो, जो आपकी वॉल है, ठीक है, उसके ऊपर आपको ब्राइट एंड डार्क फ्रिंजेस मिले, ठीक है, डार्क हो गया जहां पे लाइट बड़ी कम पहुंच रही थी, उसको डार्क बोला हमने। लेकिन अब उसको और टेक्निकल वर्ड दे रहे हैं कि हमें मालूम है दो लाइट सोर्सेज जो उसने क्रिएट किए बाय क्रिएटिंग द स्लिट्स, वहां से दो लाइट वेव्स निकल रही थी, वो लाइट वेव्स आपस में मिल रही थी। जब लाइट वेव्स आपस में मिल रही थी तो कई जगह, कई जगह वो दोनों वेव्स कंस्ट्रक्टिव INTERFERENCE कर रही थी एक दूसरे के साथ। कंस्ट्रक्टिव का क्या मतलब हुआ? कंस्ट्रक्टिव का मतलब हुआ कि एक दूसरे को सपोर्ट कर रही थी, एक दूसरे के साथ एडअप हो रही थी, तो उसको हमने नाम दिया कंस्ट्रक्टिव INTERFERENCE। और वहां मुझे ब्राइट पैच दिखा, वहां पे मुझे इंटेंसिटी ज्यादा दिखी लाइट की।
और जहाँ पे मुझे डार्क पैच दिखा उसको मैंने बोला कि जो दो लाइट वेव्स आपस में वहाँ मिली होंगी, देखो जहाँ पे दो लाइट वेव्स मिली, किसी पॉइंट पे दो लाइट वेव्स मिली, जिन पॉइंट्स पे लाइट वेव्स मिली और जहाँ पे उन्होंने एक दूसरे को सपोर्ट किया वो एडअप हुई और हमें एनर्जी ज्यादा दिखी, इसलिए हमने बोला ब्राइट पैच दिखा। और कई जगह कई पॉइंट्स पे, जैसे मैंने अभी आपको बताया alternate bright and dark fringes, कई कई पॉइंट्स पे आप वो दोनों लाइट वेव्स आपस में मिली, लेकिन मिली पुट्ठे तरीके से, उल्टे तरीके से, और एक दूसरे को कैंसिल आउट कर गई। जब कैंसिल आउट कर गई, जब कैंसिल आउट कर गई या अपनी दोनों एक दूसरे की वैल्यूज उनकी एम्पलीट्यूड सब्ट्रैक्ट हो गए, तो क्या होगा, वहाँ पे मुझे डार्क फ्रिंज मिलेगी, डार्क स्पॉट मिलेगा, वहाँ पे लाइट बड़ी कम पहुँची। इसलिए हमने उनको नाम दे दिया कि दो वेव्स जहाँ मिलती हैं और जहाँ पे वो एक दूसरे के साथ मिलने के बाद वो एडअप कर जाती हैं, तो हम उनको नाम देते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। जब दो लाइट वेव्स मिलती हैं और जब मिलने के बाद एक दूसरे को खुद को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करती हैं, डिस्ट्रक्ट करने की कोशिश करती हैं, उसको हमने नाम दिया डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। ठीक है, आगे बढ़ते जाएँगे, क्लैरिटी और आती जाएगी। अभी फॉर the timing इतना रखो। इतनी बात तो हमें समझ आ चुकी है कि देखो ये आपकी स्क्रीन, ये आपकी दो स्लिट्स, यहाँ से लाइट वेव्स निकल रही हैं, ठीक है, यहाँ निकली, यहाँ निकली, यहाँ से यहाँ निकली, तो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स में मिल रही हैं वेव्स। जहाँ पे मिलने के बाद, इस पॉइंट पे मिलने के बाद क्या हुआ, इस पॉइंट पे जब वो मिली तो यहाँ पे मिलने के बाद उनकी वो एक दूसरे को सपोर्ट कर गई। मैं बताऊँगा आपको, रीजन के साथ बताएँगे कहाँ सपोर्ट कर गई, कहाँ नहीं करी, वो सब पता चलेगा। यहाँ वो एक दूसरे को साथ मिली और एक दूसरे को सपोर्ट की, एक दूसरे के साथ मिलने के बाद उन्होंने अपनी एनर्जी को ऐड कर लिया, ऐड हो गई रादर, किसी पॉइंट पे जहाँ हो गई वो बना ब्राइट पैच, ब्राइट फ्रिंज। जहाँ पे मिलने के बाद वो सब्ट्रैक्ट हो गए तो उनको बोलेंगे क्या, उनको क्या बोलेंगे, वहाँ पे बना डार्क पैच या डार्क फ्रिंज। ठीक है, पैचेस ही हैं, सॉर्ट ऑफ पैचेस ही हैं वहाँ पे स्क्रीन पे बने, ठीक है। लेकिन वर्ड मैंने बोला आपको टेक्निकल वर्ड्स आर इंपॉर्टेंट, आप पैच नहीं वर्ड यूज़ करोगे, आप फ्रिंज वर्ड यूज़ करोगे, ठीक है। और वो कैसे होगा सब चीज़ें अंडरस्टैंड करनी है। चीज़ें थोड़ी सी इंटरेस्टिंग हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन थोड़ी कॉम्प्लिकेट कर सकती हैं, आपको कन्फ्यूजन क्रिएट कर सकती हैं, इसलिए बड़े आराम आराम से इन सब बातों को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। समझते हैं इसको, देखो मैं आपको बताता हूँ। पहली बात तो ये समझते हैं कि ये वेव्स का मिलना क्या मतलब हुई। ये मान लो मैंने दो वेव्स ली, ये दो वेव्स ली इस तरह की, ध्यान से बनाएँगे जरा, ठीक है।
बिल्कुल ले ली। अब जब ये इंटरफेयर करेंगी और किसी जगह मिलेंगी, किसी पॉइंट पे ऐसी दो वेव्स मिली, ठीक है, किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे जब वेव्स पहुँची और ऐसे पहुँची, तो ये दोनों तो एड अप हो जाएँगी। जब इनको ऐड करेंगे तो ये इसके साथ ऐड होगा, ये इसके साथ ऐड होगा, और रिजल्ट मुझे कैसा मिलेगा? ऐसा ही मिलेगा, लेकिन बड़ा बड़ा एम्पलीट्यूड मिलेगा। इसका एम्पलीट्यूड मान लो ए वन, इसका एम्पलीट्यूड मान लो ए टू, लिख देते हैं, यहां लिख देते हैं ए वन इसका एम्पलीट्यूड, इसका एम्पलीट्यूड मान लो कितना, ए टू। एम्पलीट्यूड मालूम होना चाहिए आपको, maximum value of this sine wave is called amplitude. तो ये जो एम्पलीट्यूड मिला यहां, this is A one plus A two. जब दो वेव्स इस तरह से मिलें, जो मैंने अभी फिगर बनाई है यहां, और वो एक दूसरे को एड अप ऑब्वियसली करेंगी, करने के बाद जब एम्पलीट्यूड उनका प्लस हो जाएगा, प्लस हो जाएगा तो अल्टीमेटली, अल्टीमेटली हम ऐसी इंटरफेरेंस को क्या बोलेंगे? We call it, we call it constructive interference. We call it constructive interference. Destructive भी दिखाता हूं आपको, शायद खुद ही समझ आ गया होगा डिस्ट्रक्टिव का मतलब। देखो ये केस एक और आपके सामने बना दिया। अब दो वेव्स इस तरह की आपस में मिली अगर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो जब ऐसी वेव्स मिलेंगी तो क्या होगा उनका? ऐसी वेव्स जब किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे इस कंडीशन में मिलेंगी, ऐसे बोलो कि किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे दो वेव्स इस तरह से अगर मिलेंगी तो फिर क्या होगा? फिर तो क्या होगा, फिर तो इनका एम्पलीट्यूड बड़ा कम हो जाना है, ऐसा हो जाना है। इसका एम्पलीट्यूड मान लो ए वन, इसका एम्पलीट्यूड मान लो ए टू, तो आंसर क्या आना है? A one minus A two. Amplitude जो मैं बना नहीं पा रहा हूं, ये एम्पलीट्यूड यहां पे कितना होगा? A one minus A two. आप अच्छे से लिखना चाहते हो तो लिखो फिर ए वन, ये एम्पलीट्यूड ए टू। रिजल्ट क्या मिला दोनों को ऐड करने के बाद? A one plus A two, sorry A one minus A two. Such interference is called destructive interference. अब क्वेश्चन ये आता है कि यार आपने तो दो सोर्सेज बिल्कुल आइडेंटिकल लिए थे। क्वेश्चन जो हमारे दिमाग में आ सकता है वो ये कि आपने तो दो सोर्सेज बिल्कुल आइडेंटिकल लिए थे, आपने तो दो सोर्सेज इस तरह से क्रिएट किए, आपने जानबूझ के ऐसे क्रिएट किए कि भाई सो, बिल्कुल सोर्सेज आइडेंटिकल बने, और स्क्रीन आपने सामने रख दी इसके, तो फिर ऐसे हमेशा तो वो तो वो तो हमेशा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस करनी चाहिए, क्योंकि वो तो बिल्कुल सेम सेम सोर्सेज है। नो, किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे सोचो, जैसे मैं आपको बताता हूं, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे सोचो, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे इस यहां से ये वेव इस तक पहुंची ऐसे, ठीक है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे बोल रहा हूं मैं, ये वाली वेव को ज्यादा चलना है, समझ आई बात? मतलब इसका पाथ इतना है, इसका पाथ इतना है, सामने सामने दिखाई दे रहा है ये नीचे वाला पाथ ज्यादा है, नीचे वाली वेव को ज्यादा चलना पड़ा। निकले दोनों इकट्ठे एक जैसे थे, यहां से ये वेव ऐसी निकली, यहां से ये वाली वेव भी ऐसी निकली, लेकिन जब यहां पहुंची इस पर्टिकुलर पॉइंट पे तो ये वाली वेव तो ज्यादा चली। अब इस कंडीशन में आके ये कैसे मिले, ये, ये तो डिपेंड करेगा इनके किस पे, इन दोनों के पाथ्स पे, इन दोनों के पाथ डिफरेंस पे। समझा इस बात को? समझा बात? दोनों वेव्स जब यहां से निकली, पता कैसी निकली? आओ मैं लिखता हूं, मैं लिखता हूं ये, इसको लिखता हूं वाई वन, इसको लिखता हूं वाई टू। वाई वन को लिखता हूं, वाई वन इक्वल टू होता है A one, A one sine, A one sine, जगह नहीं है, मैं तो ध्यान से लिखता हूं, इधर ही लिख देता हूं, A one sine omega t minus k x, अगर आपको याद हो, माइनस के एक्स। वेव की वेव जब चल रही है तो उसकी वेव फॉर्म की इक्वेशन ये होती है, ठीक है, माइनस के एक्स, ये इक्वेशन होती है वेव की। और जो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे जब वेव पहुंचती है तो वो हो गया उस पार्टिकल पे को एस एच एम में लाती है। तो मैं बताता हूं अभी, Y two equal to A two sine, ये दो वेव चल रही हैं यहां से, यहां से ओरिजिनेट हुई है वाई वन और वाई टू। अभी मैं बताता हूं, अभी समझना अच्छे से प्लीज एक एक बात को। माइनस के एक्स, ये होगी आपकी दूसरी वेव, ठीक है, ये दूसरी वेव। दोनों देखो मैंने स्टार्ट भी कहां से की हैं, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट की हैं, इसलिए यहां पे बेसिकली हम प्लस फाइव वन और यहां पे प्लस फाइव टू भी लिख सकते थे इनिशियल फेज। ये अगर plus five one five two होता तो फिर वो जीरो से नहीं स्टार्ट हो रही है वेव, वो थोड़ी आगे से स्टार्ट हो रही है, तो इतना झमेला नहीं हम डाल रहे अभी, हम मान के चल रहे हैं कि दोनों कहां से शुरू हुई, जीरो से। ठीक है भाई, स्टार्ट हो गई, दोनों बिल्कुल सेम सेम थी, ये फाइव वन फाइव टू काट देते हैं, ठीक है। अभी आप इतना ही अंडरस्टैंड करो, अच्छे से अंडरस्टैंड करना जो मैं बात कर रहा हूं, this is very very interesting, ठीक है। क्या मैंने बोला, दो, दो वेव्स हैं, एक है A one sine omega t minus k x और एक है A two sine omega t minus k x, ठीक है, फाइन, समझ आ गया। ये वाली वेव चली एक मीटर, ये वाली वेव चली मान लो डेढ़ मीटर, वन पॉइंट फाइव मीटर। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो एस एच एम क्रिएट हुआ, किसकी वजह से? वाई वन की वजह से। वाई वन की वजह से जो डिस्प्लेसमेंट ऑफ एस एच एम आया इस पर्टिकुलर पॉइंट को, उसने जो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो ये वेव पहुंची वाई वन, कितना बोला मैंने अभी, कितना चली ये वन मीटर, तो एक्स की जगह वन डाल दो, तो आपको वेव की इक्वेशन मिल जाएगी जो यहाँ पहुँची। इस पर्टिकुलर पॉइंट की बात हो रही है, ठीक है। और ये वाली मैंने क्या बोला, 1.5 मीटर चली, तो x की जगह क्या डाल दो, 1.5 मीटर। अब हम 1 और 1.5 मीटर के लिए नहीं बात कर रहे, हम बोलते हैं ऐसे कि ये वाली वेव चली x1 distance, ये वाली वेव चली x2 distance. Clear cut दिखाई दे रहा है कि x1 और x2 बिल्कुल भी बराबर नहीं है। क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि x1 और x2 बिल्कुल भी बराबर नहीं है। इसलिए मैं बोलूँगा कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो वेव्स पहुँची वो कैसी पहुँची, इस पॉइंट का नाम रख लेते हैं P, ठीक है। तो P point पे Y1P मैं ऐसे लिखता हूँ, Y1P मतलब जो वेव 1 P point तक पहुँची उसकी इक्वेशन क्या थी उस पर्टिकुलर पॉइंट पे, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे थी A1 sine omega t minus k x की जगह क्या डाल दो, x1। और Y2P equal to A two sine omega t minus k x two. पहली बात तो इतनी समझ आई, जो दो वेव्स बिल्कुल इकट्ठी ठीक ठाक बिल्कुल सेम सेम निकली थी, पी पॉइंट पहुँचने पे वो दोनों सेम नहीं रही। पी पॉइंट पहुँचने पे दोनों की डिस्प्लेसमेंट सेम नहीं है, दोनों अलग-अलग, अलग-अलग पोजीशन में हैं दोनों। इसलिए, इसलिए हम बोलेंगे, अब बोलेंगे, अब देखो जरा समझो ये वेव कैसी है और ये वेव कैसी है। आप, आप प्लीज जरा ध्यान देना, एक एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करना जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ अभी। जो आपकी वाई वन पी है, मतलब जो वेव उधर पहुँची उस, उस पर्टिकुलर पोजीशन पे, वो ऐसी है, पी पोजीशन पे बोल रहा हूँ, पी पर्टिकुलर पी पोजीशन पे जो डिस्प्लेसमेंट इस पार्टिकल पी की हुई वेव we one की, वाई वन की वजह से, वो ऐसी है। देखना मैं इसको थोड़ा और अच्छे से बना के देखो, ऐसी है। आप प्लीज़ अच्छे से समझना जरा एक एक चीज़ को, मैं आपको विजुलाइज करने की कोशिश करवा रहा हूँ और आप प्लीज़ कोशिश आपकी रहेगी तो आपको ज़रूर समझ आएगा। ऑब्वियसली मुश्किल तो थोड़ी चीज़ें हैं ये समझने में, ठीक है। मैं चीज़ें मैथमेटिकली भी कर, करा सकता हूँ, बट मैं आपको विजुलाइज कराने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो Y one, Y one wave की वजह से जो पी पॉइंट पे इक्वेशन बनी वो मैंने आपको अभी बताई। और ये, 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 ये क्या आया, omega t minus k x one, तो क्या ये के एक्स वन आया? इतना समझ आया आपको? क्योंकि इक्वेशन क्या है आपको बताई है मैंने, शिफ्टेड बनेगी, A sine omega t minus k x one, minus thirty degree होता है तो आगे से शुरू करते हैं, मैंने अभी कुछ वीडियोस पहले भी आपको बताया। और दूसरी आई माइनस के एक्स टू, वो थोड़ा और आगे ले लो, ऐसे मैं बना देता हूं आपको और, और बेटर बना देता हूं कंपैरिजन के लिए। ये मैंने येलो लाइंस ड्रॉ कर दी। दूसरी वेव देखना, दूसरी वेव यहां से नहीं शुरू हुई है, वो कहीं और आई, उसका क्योंकि के माइनस के एक्स टू है इसलिए वो ऐसी बनी। क्या दोनों के बीच में फेज डिफरेंस है? बिल्कुल है, बिल्कुल है। दोनों अगर इधर, इधर ये भी इधर से स्टार्ट होती, अगर ये भी के एक्स वन होता तो मैं बोलता इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में डिस्प्लेसमेंट नहीं है, के एक्स टू लिखना था यहां, लेकिन इन दोनों के बीच में अब तो फेज डिफरेंस है। वो फेज डिफरेंस किसकी वजह से आया? पाथ डिफरेंस की वजह से। ये समझना है आपने। दो बिल्कुल सेम वेव्स चली थी यार स्लिट से, लेकिन जब वो पर्टिकुलर पॉइंट पी पे पहुंचती हैं तो दोनों की कंडीशन सेम नहीं है। एक है A sine A one sine omega T minus K X one और एक है A two sine omega T minus K X two. तो वो मैंने आपको बना के भी दिखा दी। और जब मैंने ये ऐसा दिखाया तो आपको दिखना है कि दोनों के बीच में जो फेज डिफरेंस आया वो कितना आया, दोनों के बीच में जो फेज डिफरेंस आया वो कितना आया, that comes out to be K bracket में X one minus X two या X two minus X one, आपकी मर्जी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। वैसे यहां पे एक्स टू बड़ा है, जो मैंने, मैंने क्योंकि पॉइंट ऊपर लिया ना, मैंने तो एक्स वन को छोटा रखा और एक्स टू को बड़ा रखा, क्योंकि आपने ऐसे बनाया ना, आपने ये दो स्लिट्स ली, ये दो यहां आपकी स्लिट्स हैं दो, और आपने पॉइंट यहां लिया ना ऊपर की तरफ, तो ये कम बना, ये ज्यादा बना। यही पॉइंट अगर नीचे ले लेते तो ये ज्यादा बनता, ये कम बनता, तो इसलिए X one minus X two और X two minus X one से कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो वो कुछ भी हो सकता है depending upon the, depending upon the point कहां पे आएगा। तो इसलिए जो फेज डिफरेंस आया इन दो वेव्स के बीच में, शुरू में जब चले थे दोनों तो क्या दोनों के बीच में कोई फेज डिफरेंस था? नहीं था, बिल्कुल नहीं था। लेकिन पर्टिकुलर पॉइंट पी पे पहुंचने पे क्यों क्रिएट हो गया भाई फेज डिफरेंस? फेज डिफरेंस इसलिए क्रिएट हुआ क्योंकि दोनों का पाथ डिफरेंस था, दोनों ने सेम अमाउंट नहीं चलना था, एक ने कम चलना था, एक ने ज्यादा चलना था, एक एक्स वन चला, एक एक्स टू चला। जब एक एक्स वन और एक एक्स टू चला तो जब पर्टिकुलर पॉइंट पी पे पहुंचा तो वहां पे दोनों की कंडीशन सेम नहीं रही होगी। इसमें एक और बात इसी के साथ समझ लेते हैं कि क्या इससे कोई, इससे कोई फर्क पड़ता है क्या? क्या इससे कोई फर्क पड़ता है क्या फेज डिफरेंस से कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव? बिल्कुल बिल्कुल, अभी मैं आपको दिखाता हूं, एक छोटी सी एग्जांपल लेता हूं, और भी बहुत सी एग्जांपल्स हैं, लेकिन पहले ये वाली एग्जांपल अंडरस्टैंड करना। ये मैंने एक वेव बनाई, और मैंने ये एक वेव ये बनाई, ठीक है। जब ऐसे बना रहे हो तो ये ऐसी कर दो, पीछे कर दो तो ऐसी हो जाती है, मतलब, लेकिन ये वेव यहाँ से शुरू हुई है। इन दोनों वेव्स के बीच में आपको मालूम है कितना फेज डिफरेंस है? फेज डिफरेंस 180 डिग्री, पाई रेडियंस का फेज डिफरेंस है। इसलिए जब ऐसी दो वेव्स ऐड होंगी तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा। इसलिए इतनी बात मुझे यहाँ पे समझ आई कि जब दो वेव्स के बीच में, अभी सिर्फ एक ही बात है, और भी जगह डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो सकता है, ये तो मैंने जस्ट वन एग्जाम्पल ली, इतनी बात मुझे समझ आई कि जब दो वेव्स, ऐसी दो वेव्स जिनके बीच में फेज डिफरेंस 180 डिग्री का हो, पाई रेडियंस का हो, उनमें तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होती है, और जिन दो वेव्स के बीच में फेज डिफरेंस 0 डिग्री हो, वहाँ पे 100% कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होती है। तो यानी कि फेज डिफरेंस पे इंटरफेरेंस का कंस्ट्रक्टिव होना या डिस्ट्रक्टिव होना मैटर करता है। आप बोलोगे कोई और वैल्यू भी दिखाओ सर, आपने तो सिर्फ पाई दिखाई और 0 डिग्री दिखाई, कोई और वैल्यू दिखाओ जरा। आओ दिखाऊं मैं आपको एक और वैल्यू, एक और वैल्यू दिखाता हूं आपको, एक और वैल्यू दिखाता हूं आपको। देखो, देखना ध्यान से, एक ये वेव और ये देखो, एक दूसरी वेव यहाँ बना रहा हूँ, ठीक है, दूसरी वेव यहाँ बना रहा हूँ। इन दोनों के बीच में कितना फेज डिफरेंस है? इन दोनों के बीच में 2 पाई का फेज डिफरेंस है। इन दोनों के बीच में 2 पाई का फेज डिफरेंस है। ऐसी दो वेव्स भी जब ऐड करेंगी, ये लो, ये आगे भी है ना, तो ये भी कौन सा इंटरफेरेंस है, देखो मिल रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं एक दूसरे को। तो 2 पाई के फेज डिफरेंस पे भी पाई के, हाँ, पाई पे क्या आया था? Destructive interference. 2 पाई पे क्या आया? 2 पाई पे क्या आया? Constructive interference. 2 पाई पे कंस्ट्रक्टिव। इसलिए मुझे इतनी बात अभी तक समझ आई है, मैं पूरा मैथमेटिकली ड्राइव करने वाला हूँ, आप इस बात को जरा अंडरस्टैंड करना प्लीज। मैं अभी क्या बात कर रहा हूँ आप ध्यान देना, मेरे को जो अभी थोड़ा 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 आइडिया ले रहा हूँ अभी, फिर बिल्कुल परफेक्ट मैथमेटिकल आंसर निकालेंगे हम, लेकिन पहले अभी वो डेरिवेशन हो सकता है नेक्स्ट वीडियो में आए, मैं आपको जस्ट आइडिया दे रहा हूँ इंटरफेरेंस का, इसको प्लीज अपने दिमाग में बिठा के रख लो, this is very very important. इतनी, इतनी कहानी किसी ने एक्सप्लेन नहीं की है कहीं पे भी कि क्या मतलब है इन सब बातों का, इसलिए एक एक बात को जरा अपने पास अंडरस्टैंड करके रखोगे, इट विल बेनिफिट यू। क्या, क्या बोला मैंने कि अगर आपका फेज डिफरेंस 0 हो कंस्ट्रक्टिव होता है। 2 पाई पे अभी देखा मैंने, ये 2 पाई है, 2 पाई पे मैंने अभी देखा क्या हुआ, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस।
इसी तरह से फोर पाई पे भी कंस्ट्रक्टिव ही होगा, सोच के देख लेना, and dash dash dash. Mathematically बिना बिना मैथमेटिक्स लगाए हुए हमने ये कर लिया। वैसे ये पूरी डेरिवेशन करती है जनता, फिर कंक्लूजन पे पहुंचती है इसके, लेकिन मैंने आपको डायरेक्ट यहां बता दिया देख के, विजुलाइज करके। और मुझे पता चला पाई पे, थ्री पाई पे फेज डिफरेंस अगर पाई हो, थ्री पाई हो, फाइव पाई हो तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होती है। इतनी बात मुझे समझ आ गई। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की थोड़ी सी कहानी फेज डिफरेंस की लैंग्वेज में मुझे समझ आ गई। फाइन, अब देखते हैं एक और बात। अब मैं आपसे ये बात करता हूं कि भाई ये फेज डिफरेंस आएगा क्यों। आओ मैं आपको अंडरस्टैंड करवाता हूं ये क्यों आएगा और कैसे बात करते हैं उसको। पूरा मैथमेटिकली हम डिराइव करने वाले हैं अगले वीडियोस के अंदर। ये मेरी वो दो स्लिट्स, ये मेरी स्क्रीन, ये मेरी स्क्रीन, और मान लो ये पाथ है, मान लो मैं आपको समझाता हूं, ये पाथ है फोर मीटर का, ठीक है, और ये वाला पाथ है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे बात कर रहा हूं, हर जगह डिफरेंट डिफरेंट पाथ डिफरेंस होगा, आप देखो हर जगह डिफरेंट डिफरेंट रास्ता आएगा। इधर मान लो ये है, ये है फोर पॉइंट फाइव मीटर का, ठीक है, और जो आपकी वेवलेंथ है ना, एक वेव की लेंथ, एक वेव की लेंथ, उसको क्या बोलते हैं, वेवलेंथ, ठीक है। जो वेवलेंथ है वो है वन मीटर की, जो वेवलेंथ है वो कितनी है, वन मीटर की। समझना प्लीज ध्यान से। तो आपको क्या एक बात समझ आई कि इस सोर्स वन के लिए, एस वन के लिए, और इसको मैं एस टू लिखता हूं, एस वन के लिए चार वेव्स आएंगी टोटल, कहां तक, मेरी चार नहीं बनी, चार वेव्स आएंगी। आओ बनाने की कोशिश करता हूं चार, तुम्हें समझ आना चाहिए, लेकिन एक दो तीन, ये लो चार, ऐसी करके आएंगी, ठीक है। बनाने की कोई जरूरत नहीं, फील करो इसको, ठीक है। फोर पॉइंट फाइव में कितनी आएंगी, आओ देखें, आओ देखें, आओ देखें, साढ़े चार। आप बोलोगे साढ़े चार कैसे, ये ले साढ़े चार, एक दो तीन चार, साढ़े चार। आप देख रहे हो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या हो रहा है, ये दोनों कैंसिल कर रहे हैं एक दूसरे को, एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं। That means कि जब path difference lambda by two हो, पाथ डिफरेंस दिखा, एक का फोर और एक का फोर पॉइंट फाइव, तो पाथ डिफरेंस कितना हुआ, पॉइंट फाइव। पॉइंट फाइव क्या है, पॉइंट फाइव मत बोलो इसको, इसको बोलो लैम्डा बाई टू, लैम्डा से आधा पाथ डिफरेंस है, तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगी। ये हम प्रूव करने वाले हैं आगे कि when path differences mathematically करने वाले हैं। ये मैं आपको जस्ट फील करवाया यहां पे, इससे बेटर कहीं नहीं दिखेगा आपको। क्या बोला मैंने कि जब आपका path difference lambda by two का होगा तो हंड्रेड, ये तो कॉमन सेंस है यार। लैम्डा बाई टू का अगर पाथ डिफरेंस, जैसे अभी मैंने दिखाया, एक आपको, एक आपकी पूरी चार वेव्स बनी, एक की, एक आपकी साढ़े चार बनी। साढ़े चार बनने का मतलब समझते हो, क्या पॉजिटिव और नेगेटिव एक दूसरे के साथ ऐड होने शुरू हो जाएँगे या नहीं पॉइंट पी पे? इसलिए यहाँ पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगी। And let me tell you, and let me tell you, मैं आपको क्या बताने वाला हूँ कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे डार्क बैंड बनेगा, डार्क फ्रिंज बनेगी, अगर कुछ ऐसा हुआ जो मैंने अभी आपको बताया तो। एक और बात अंडरस्टैंड करते हैं इसी के साथ, कहीं और लेते हैं, कहीं और लेते हैं, मैं बताता हूँ क्या करें हम, क्या करें हम, क्या करें हम, क्या करें हम, क्या करें हम। कोई पर्टिकुलर पॉइंट ऐसा लो, यहाँ ले लो, नीचे ले लो, यहाँ ले लेते हैं, चलो यहाँ पॉइंट लेते हैं। मान लो ये है फाइव और ये है फोर, फाइन, ये है फाइव मीटर, वही वेव, ये है फोर मीटर, ठीक है। अब देखो कितना इंटरेस्टिंग है, यहाँ पे पूरी पूरी पाँच वेव्स बनेंगी, यहाँ पे पूरी पूरी पाँच बनेंगी, एक दो तीन चार पाँच, पूरी पाँच बनेंगी। यहाँ पे पूरी पूरी चार बनेंगी, कोई साढ़े चार वाली काम नहीं आया। और कैसी इंटरफेरेंस होगी, देखो कंस्ट्रक्टिव हो रही है, सपोर्ट कर रहे हैं, negative negative positive positive, negative negative positive positive, वहाँ पॉजिटिव नेगेटिव आ गया था, इसलिए यहाँ पे ब्राइट बैंड बनेगा। ऐसी सिचुएशन है। यानी कि अभी एक और बात समझ आई, पहले मैंने आपको कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस किसकी लैंग्वेज में समझाई, फेज डिफरेंस की लैंग्वेज में समझाई, लेकिन अल्टीमेटली मुझे फेज डिफरेंस की लैंग्वेज में नहीं समझना है उसको, अल्टीमेटली मुझे बताना है कि जो फेज डिफरेंस क्रिएट हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है। मैंने तो दो बिल्कुल सेम वेव्स चलाई थी यार यहाँ से, तो फिर वो कैसे आके किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे आके नहीं, वही बता रहा हूँ आपको, वही आपको बात समझा रहा हूँ कि किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे आके उन दोनों का, उन दोनों का पाथ डिफरेंस जो है, पाथ डिफरेंस की वजह से फेज डिफरेंस आ रहा है। सो व्हेन, इतनी बात मुझे बिना मैथमेटिक्स के पता चल रही है क्या, अभी लगाना है मैथमेटिक्स हमने। व्हेन पाथ डिफरेंस इज, क्योंकि पाथ डिफरेंस तो मीटर में मेजर करेंगे ना, when path difference is lambda by two, when path difference is lambda by two, phase difference is delta phi लिख लो, फेज डिफरेंस इज पाई। अभी देखा आपने यहाँ पाई लैम्डा बाई टू था, पॉइंट फाइव का लिया था मैंने, क्योंकि मैंने लैम्डा वन मीटर लिया था, क्योंकि मैंने लैम्डा वन मीटर लिया हुआ है, ये नहीं भूल जाना। तो इसलिए जो डेल फाई आया वो कितना आया, फाई आया। और फाई पे क्या था, क्या समझाया था आपको फाई पे, फाई पे कैसा होता है, फाई पे ऐसा होता है, देख लो दोबारा बना देता हूँ यहाँ शॉर्टकट में। फाई में फाई फेज डिफरेंस है कितना, पाई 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 फेज डिफरेंस है। पाई फेज डिफरेंस का मतलब वही यहाँ से शुरू हुआ। ये एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं, कैंसिल कर रहे हैं, कैंसिल कर रहे हैं भाई, positive negative positive negative positive negative, खत्म कर रहे हैं एक दूसरे को। तो इसलिए डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ये कंडीशन जो मैंने लिखी यहाँ नीचे, ये किसकी कंडीशन है, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की।
अब खुद लिखो, यहाँ जगह नहीं है मेरे पास, आप खुद लिखो। When path difference is lambda तो phase difference is 2 pi, phase difference 2 pi. Lambda का जब होगा ये यहाँ, यहाँ देखो, इन दोनों का फेज डिफरेंस इस पर्टिकुलर पॉइंट पे कितना आया, 2 पाई, क्योंकि इसकी 5 वेव्स आई, इसकी 4 ही आई, तो दोनों के बीच में फेज डिफरेंस कितना हुआ, 2 पाई का। जब 2 पाई का होगा दोनों सपोर्ट करेंगे एक दूसरे को, फेज डिफरेंस कितना 2 पाई का, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। क्या कंस्ट्रक्टिव की एक और जीरो वाली एग्जांपल देख लो, बिल्कुल सेंटर में ले लो, यहाँ, यहाँ, यहाँ क्या होगा, सेंटर में ले लो, यहाँ गंद बड़ा पड़ गया, सेंटर में ले लो बिल्कुल इधर, ये तो पाथ दोनों बराबर ही हैं, जब सेंटर में लोगे तो बिल्कुल सेंटर की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ तो बनना ही ब्राइट है। क्यों भाई, ये कितनी वेव्स चल के आई, मान लो 4, ये भी कितनी आएँगी 4, 3.5, 4, जितनी भी आएँगी। यहाँ पे फेज डिफरेंस हमेशा क्या, यहाँ पे पाथ डिफरेंस कितना है, 0। जब पाथ डिफरेंस यहाँ पे 0 है तो मतलब, मतलब, मतलब ब्राइट फ्रिंज बनेगी, सेंटर में बनेगी ब्राइट 100%। मैथमेटिकली भी हम प्रूव कर देंगे आगे जाके, तो सेंटर में बनेगी ही ब्राइट 100%। अभी थोड़ी देर पहले एक, एक मैंने डायग्राम बनाई थी जिसके अंदर आपको दिखाया था कि पाथ डिफरेंस आने की वजह से दो वेव्स आपकी एक बनी ऐसी, जिसमें ये कितना मैंने लिखा था के एक्स वन, ठीक है, और दूसरी बनी ऐसी के एक्स टू वाली। अब इन दोनों को मैं ऐड करना चाहता हूं, तो आपको मालूम है इन दोनों को जब मैं ऐड करना चाहता हूं तो what I, what I used, मैंने लास्ट टाइम आपको सिखाया था फर्स्ट वीडियो के अंदर superposition of S H M, तो वहाँ जब मैंने आपको सिखाया तो you came, you came to know क्या, ये देखो, ये देखो मैंने आपको सिखाया था भाई, गड़बड़ नहीं करना, नहीं अब ये नहीं बोलना मैंने नहीं सिखाया। ये माइनस के एक्स वन है, ये भी माइनस के एक्स टू है, माइनस है तो नीचे बना भाई, आपको सिखाया था मैंने superposition of S H M, पढ़ो नहीं तो। ये आ गई आपकी एक वेव, आपको बताया था फेजर से रिप्रेजेंट कर सकते हैं हम इनको। ये आ गया आपका दूसरा वेव, इसको लिखो ए वन, इसको लिखो ए टू, क्योंकि हम, हम यहाँ पे एम्पलीट्यूड लिखते हैं। आपको पहले superposition of S H M, इन दोनों के बीच का phase difference del phi which is equal to K X one minus K X two, बताया मैंने, तो डरना नहीं X one minus X two से, वो उल्टा भी हो सकता है ऐसा भी हो सकता है। ये आ गया, इनका रिजल्ट क्या निकालते थे आप, ए नेट कि-, किसके बराबर आएगा, ए नेट किसके बराबर आएगा ऐसे वाले कंडीशन में, ए नेट जो आएगा वो आएगा ये देखो, देखो under root of, under root of A one square plus A two square plus two A one A two cos del phi.
cos del phi. ये मैंने आपको बताया था सुपरपोजिशन ऑफ एसएचएम में कि ये दो वेव्स ऐसी ऐड कर रही हैं, दो साइन वेव्स हैं, ये दोनों एक दूसरे के साथ इस तरह से ऐड कर रही हैं कि दोनों का जो फेज डिफरेंस है, दोनों शिफ्टेड हैं, देख रहे हो, एक शिफ्टेड है के एक्स वन से, दूसरी शिफ्टेड है के एक्स टू से, ठीक है। और इनका ए नेट किसके बराबर आएगा, under root of A one का स्क्वायर प्लस ए टू का square plus twice A one A two cos phi. यहाँ से हमारी अगली कहानी स्टार्ट होती है जो मैं अगले वीडियो में स्टार्ट करूंगा और पूरा मैथमेटिकल एनालिसिस दूंगा आपको। आज मैंने टोटल आपको फिजिकल इंटरप्रेट करवाया, पूरा विजुअलाइज करवाने की कोशिश की, ठीक है। आप प्लीज़ अच्छे से सुनो इस ऑडियो, इस वीडियो को, एक एक चीज़ को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो, ठीक है। बाकी जो पार्ट है इसका आगे वाला जो मैथमेटिकली पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो फील आपको आना चाहिए, पहले चीज़ों का फील नहीं आए तो उसके बाद काम नहीं बनता उसके बिना। तो ये मैंने आपको बता दिया कि इस तरह से ये दोनों ऐड होंगे, इनका ए नेट इसके बराबर आएगा। फिर मैं आप कल यहीं से स्टार्ट करूंगा कहानी, फिर दोबारा आपको ये थोड़ी सी कहानी सुना दूंगा और उसके बाद आगे स्टार्ट करेंगे। Thank you very much.